नमस्क्रार दोस्तों स्वावात आप सभी गए एक और वेडियो में तो इस वीडियो में आध बात करंगे हम banking ऑफ रोड के बारे में तो इस से पहली वीडियो में हम circular टर निंग के बारे में बात कर चुके हैं तो यह संतल के लिए था बिल्गुल और जो तरन लेते हुए जो फोर्स अंदर की तरफ काम कर रहा था जो कि सेंट्रेप्टल फोर्स था। वो किसके कारण था वो फ्रिक्शन के कारण था ठीक है लेकिन हम चाहते हैं बहुत हम फ्रिक्शन के ऊपर जद्धा डिपैंड ना रहें तो कुछ ऐसा जुगाड हो यह जो है फ्रिक्शन का फोर्स कम ओ जाए जी रो हो जाए तो इसके लिए उसके लिए क्या करते हैं इसके टेट्एंस ट्सक्राइब इस road को एक तरफ से जो है किसी एंगल थीटा से हम उठा देंगे इस रास्ते को एक तरफ से किसी एंगल थीटा से उठा देंगे क्यों क्योंकि देखो जब यह बिल्कुल horizontal पर था तो यह जब चल रहा था तो friction का force अंदर की तरफ लग रहा है क्यों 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 कि टायरों पर एक बाहर की तरफ फोर्स लगता है जो इसको skid कर देना चाहता है बाहर की तरफ तो उसको oppose करने के लिए friction का force लगता है लेकिन बाहर की तरफ फोर्स लग रहा है हम क्या करें इसको किसी एंगल थीटा से उठा देगी वो भार की तरफ का फोर्स लगे ही ना जो स्केड इसको करा दे वो लगे ही ना तो फ्रिक्षन कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा अगर वो फ्रिक्षन जीरो हो जाएगा ठीक है तो उस टाइम पर जब फ्रिक्शन जीरो हो जाएगा उस टाइम पर वेलोसिटी इसकी क्या होगी या फिर उल्टा कर लेते हैं भाई इस अर्रेंजमेंट को हम करेंगे ठीक है और वो वेलोसिटी क्या होगी जिस पर फ्रिक्शन जीरो हो जाए तो बनाते हैं इसको यह वाला यह हमने एंगल थीटा पर जिससे की बाहर का स्केडिंग जो फोर्स है वो ना लगे अगर ना लगेगा तो फ्रिक्शन क्या हो जाएगा जिरो जो कि एक सेल्फ एड़्जस्टिंग फोर्स है फ्रिक्शन अब यह माल लेज़े भाई वी कर लए ठीक है इस पर नॉर्मल फोर्स लगेगा उबर के तरफ हमने पहले ही एजिम कर लिया कि भाई फ्रिक्शन नहीं लग रहा इतना हमने एंगल इसको दे दिया कि बाहर के तरफ लगने वाला जो स्केडिंग फोर्स है जो बाहर इसको स्के यह इंकल ठीटा है तो यह वाला अग्ल कि अगरूनी थीटेड़ और आप यह केतिंगा नैट्जी माइनस थीटा यह कॉंपोनंटि इसका यह होगा है कि फिर दुबारा से थीटा ङोगा इंट कि तो अगर यह एंगल थीटा है तो यह कॉंपरेंट केतना हो गया and cos theta यह हो गया and sin theta friction हमने 0 लिया है इस time पर क्योंकि हमने इसको किसी एंगल थीटा पर इतना उठा दिया कि friction 0 है friction काम नहीं कर रहा तो इस angle पर जब friction 0 है तो कुछ velocity निकल कर आएगी इस vehicle की वो velocity इसकी जो है safe velocity मानी जाएगी ठीक है अब उस safe velocity से उपर भी हम चला सकते हैं safe velocity नीचे भी हम चलाएंगे जब उस safe velocity से उपर चलाएंगे तब friction काम करेगा जब उस safe velocity से नीचे चलाएंगे तो भी friction काम करेगा वो हम देखेंगे पीछे पहले इस और इसको हम करते है तो इसमें जो n sin theta है n sin theta है अंदर के तरफ लगने वाला force है सिर्फ वार्टस की वेज़े से किसी angle theta पर हमने इसको उठाया है हो कितना हो गया m r omega square जोगी इसका centripetal force होगा अब n cos theta किसके बराबर है mg के n cos theta पराबर है mg के और इसको हम लिख देते है b square over r square r से r को हटा देते हैं m से m को हटा देते हैं इनको कर देते हैं हम divide n से n कट गया 10 theta is equal to v square over r g v square over r g so velocity is equal to r g 10 theta square root of y तो ये velocity जो है safe velocity होगी ठीक अबी बिना friction के जब हम ये जुगाड लगा देंगे जोगी है banking of road ठीक है तो ये safe velocity इसकी निकल कर आ जाएगी इस time पर friction कितना लिए हमने 0 जो कि हमने कर दिया ठीक है इस angle पर ठीक है अब safe velocity से उपर हम कितनी velocity दे ठीक है जोगी इस scale ना करे और safe velocity से नीचे कितनी velocity दे ठीक है वो velocity हमको निकालनी है कि भई हम maximum कितनी velocity पर चला सकते हैं और minimum कितनी velocity पर चला सकते हैं और बागी जो इसका radius होता है ठीक है जो मैदानी area है उसमें तो हम turn जाता ले सकते हैं लेकिन area होते हैं जब बाड़ी area होते हैं तो उसमें हम radius जादा बढ़ा नी सकते हैं तो यह चीद आपको ज्यान में रखनी है अब हम speed की बात कर लेते हैं maximum speed हम कितनी ले सकते हैं और minimum speed हम कितनी ले सकते हैं जब हम banking use करेंगे यह वाला angle है theta अब हम maximum speed ले ले तो भी maximum speed हम कितनी यूज करेंगे maximum कितना हम speed बढ़ा सकते हैं अब जब हम speed को बढ़ाएंगे maximum speed को बढ़ाएंगे तब friction act करेगा safe velocity है तब friction 0 है लेकिन अब हम speed को बढ़ा रहे हैं speed को बढ़ा रहे हैं तो क्या होगा जो है friction काम करेगा भई ध्यान रखना हम velocity को बढ़ा देंगे भई V safe ओगई है अब V safe से वड़ी जो velocity है V maximum कितने ले सकते हैं और V minimum कितने लेंगे जम velocity को maximum लेंगे ठीक है कि भई हम जो है कितनी velocity बढ़ा सकते हैं और velocity बढ़ाएंगे तो friction काम करेगा velocity खटाएंगे तो भी friction काम करेगा velocity safe लेंगे तो friction काम नहीं करेगा उस time के लिए friction क्या हो जाएगा 0 अब जब उन्हें वेलोसिटी को बढ़ाया ये वाला वीकल है ठीक है नॉर्मल यहां पर काम करेगा ये इसका वेट हो गया mg ये वाला एंड साइन थीटा ये वाल हो गया एंड कॉस थीटा ठीक है अब जब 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 वेलोसिटी को बढ़ाएंगे तो इसका जो centripetal force है ठीक है वो centripetal force ज़्यादा था ये फिर इसको जैसे हम speed को बढ़ाएंगे ठीक है तो ज्यादा centripetal force है अंदर की तरफ वेलोसिटी को बढ़ाएंगे तो चाहिए तो क्या होगा थे फो और चाहिए या फिर जो centripetal force है वो बड़ा हो जाएगा किस से एंसाइन थीटा से लेकिन हमको तो बड़ाबर रखना है ठीक है बड़ाबर रखना है तो इसमें एक force और act करने लगेगा जो क्यों होगा friction का force यह friction का force काम करेगा यहां के नीचे की तरफ ठीक है यह वाला friction force न जाएगा अग इसके साथ एंसाइन थीटा के साथ ठीक है और एक component इसका बन जाएगा नीचे की तरफ ठीक है इसके दो component बन जाएगे एक horizontal और एक vertical अगर यह angle theta है तो यह angle कितना हो जाएगा theta अगर यह f है तो कौन सा component आएगा f cos theta और यह आगा f sin theta तो जो centripetal force है कितना m r omega square वो हमको बड़ा चाहिए ठीक है बड़ा चाहिए कितना बड़ा चाहिए n sin theta से तो बड़ा है ठीक है तो इसमें हम कुछ n sin theta में जब हम f cos theta add कर देंगे तो वो centripetal force के बड़ाबर हो जाएगा स्पीड बढ़ाई centripetal force बढ़ गया तो centripetal force भी बढ़ जाएगा लेकिन हमारे पास सिर्फ वरसर n sin theta है n sin theta तो छोटा है centripetal force से पहले वाले से पहले वाले में तो बड़ाबर था centripetal force जब हमने सेप velocity ली थी तो n cos theta बड़ाबर था mr omega square के ठीक है लेकिन अब हमने velocity बढ़ा दी तो centripetal force भी बढ़ जाएगा तो n sin theta थो छोटा हो गया प्लस f cos theta ठीक है और यहां पर mg mg प्लस f sin theta f sin theta बड़ाबर किसके होगा n cos theta के तो मतलगे इस f sin theta को उठा कर उधर के तरफ फैंक दो f mg is equal to n cos theta minus f sin theta sorry यह sin theta है यहां ठीक है आप यहां से m से m हटा दीजिए ठीक है और यह omega square क्या है v square over r square एक r से एक r पहता दीजिए तो यह हो गया v अब इनको आपस में divide कर दीजिए v square over r g is equal to n sin theta plus f cos theta divide by n cos theta minus f sin theta तो जो velocity है यह कितना maximum की case में ले रहे हैं आप maximum velocity square is equal to r g n sin theta plus friction cos theta divided by n cos theta minus f sin theta और यह आगया इसका square ठीक है भई तो इतनी हमको जो है maximum velocity मिलेगी तो ठीक है यह maximum velocity है जब हम velocity को maximum कर देंगे देखो velocity को तो maximum कर सकते हैं कितना भी maximum करें ठीक है पांच 10 15 20 25 30 कर सकते हैं अपने हाथ में accelerator अपने हाथ में जितना चाहूं बाबा का राज है देते रहूं ठीक है लेकिन क्या होगा यह वाला जो फ्रिक्शन है फ्रिक्शन तो लिमिटिंग होता है ना फ्रिक्शन की तो अपनी कुछ बढ़ सकती है value जो कि फ्रिक्शन इस ओल्वेज लेस देन एक्वल टू म्यू एन friction है जो या तो वो छोटा होगा mu n से या वो बड़ाबर होगा mu n के उससे बड़ा तो हो नहीं सकता तो friction तो एक limit तक बढ़ेगा उसके बाद बढ़ने नहीं सकता ठीक है तो अब हम यहाँ पर friction की value अगर mu n पुट कर देंगे तो हमको maximum velocity हम कितनी रख सकते हैं वो चीज हमको मिल जाएगी कि maximum velocity हम कितनी रख सकते हैं किसके case में banking के case में कितनी velocity हम रख सकते हैं maximum ठीक है friction को ध्यान में रखते हुए वो चीज हमने काम देंगे अब friction की जगह friction की जगह हम पुट कर देते हैं म्यू एन बस इतना ले सकते हैं इक्वल उसके उससे ज़्यादा नहीं तो यह हो गया और जी एन डासा है रहना तो sin theta प्लस म्यू एन cos theta divided by n cos theta minus μ्यू एन sin theta तीज है और इस को जाते कर दे अब n n n और n यह cancel कर देते हैं तो जो maximum velocity banking के case में हम ले सकते हैं safe वाली velocity यह है और maximum वाली velocity यह है rg rg को जगे रहने दो अब cos theta उपर भी नीचे इससे भी divide कर दो और इससे भी divide कर दो sin theta divided by cos theta क्या हो जाएगा 10 theta plus mu cos theta divided by cos theta is 1 divided by cos theta divided by cos theta is 1 minus mu 10 theta तो यह वाली maximum velocity हम ले सकते हैं इतनी maximum हम ले जाएंगे thinking case में इससे जादा लेंगे तो centripetal force कम पड़ जाएगा बाहर का force जादा हो जाएगा और वो scared कर जाएगा ठीक है friction को हम use करेंगे mu n क्योंकि इससे जादा तो वो हो ही नहीं सकता जो वाली जो है friction की value निकलता maximum velocity हम निकाल लेंगे और safe velocity यह है इसकी ठीक है उसके बाद ऐसे ही हम जो है V save यह आ गई V max यह आ गई अब minimum निकाल लेते हैं minimum क्या होगी भाई V save को V max को यहां पर लिख देते हैं कर जी 10 theta प्लस 1 minus mu 10 theta यह maximum में लिया हमारे पास ठीक है आप क्या करते हैं minimum ले ले देंगे minimum से minimum कितने ही कर सकते हैं वही दुबारा से यह बाद है वही कर लिख के यह पही है ट्राइंग में जाता पड़ी आ हैं यह नॉर्मल इसका यह mg ठीक है अब यह V velocity यह नहीं कि ऊपर नीचे चड़ रहा है ठीक है यह क्या तो आग आएगा या पीछो के तरफ जाएगा यह कुछ किस तरह से रोड है मांगी यह कुछ इस तरह से ठीक है यह एंगल थीटा है तो यह कितना हो गया थीटा अगर यह एंगल थीटा है तो यह और यह एंगल थीटा यह वाला इंगल और यह वाला इंगल थीटा यह कितना हो गया एफ कॉस थीटा और यह हो गया एफ साइन थीटा ठीक है तो mg बराबर होगा F sin theta plus N cos theta और M r omega square क्योंकि अंदर की तरफ लग रहा है वो बड़ाबर होगा N sin theta minus F cos theta Centrival force अंदर की तरफ काम करेगा ठीक है तो यह हो जाएगा M r omega square plus N sin theta 1 minute M r omega square plus sorry, सही हो M r omega square बड़ाबर होगा N sin theta minus F cos theta ठीक है अब हम यहाँ पर जो है कर देते हैं इसको किसे लिए की तरह M से M अटा दो ठीक है इसको नो उपर लिख लो R omega square और omega की जिए V square over R square over R square is equal to N sin theta minus F cos theta divide by G N cos theta plus F sin theta अब एक R से 1R को cancel कर दो और R G को multiply कर दो यहाँ पर और इसमें से यहाँ से अटा दो इसको यह आगे निकल कर तो velocity कितना यह निकल कर आगी minimum case में अब देखो friction फिर दो बार से friction तो जो है एक value तक बड़ी सकता है friction always less than equal to mu N तो equal कर देते हैं mu N के maximum इतना बढ़ सकता है कुछ से जाद नहीं से जाद नहीं बढ़ सकता तो आजाओ N sin theta minus mu N cos theta R G divide by N cos theta plus mu N sin theta cos theta से यहाँ से डिवाइड कर दो cos theta से यहाँ से डिवाइड कर दो यह क्या हो गया 10 theta यह हो गया 1 यह हो गया 1 और यह हो गया 10 theta अब N N N और N अटा तो इसको so velocity जो minimum निकल कर आएगी वो बड़ाबर हो जाएगी 10 theta minus mu over 1 plus mu 10 theta तो इसकी वाली जो है minimum velocity निकल कर आजएगी इसकी तो यहाँ पर लिख देते हैं क्या safe velocity क्या है minimum velocity क्या है और maximum velocity क्या है तो इससे वेलोस्टी है जो इसकी और यह भी maximum इतनी ले सकते हैं भी minimum इतनी ले सकते हैं आजए बराबर है आजए 10 theta पर यह वाली है आजए 10 theta minus plus mu divided by 1 minus mu 10 theta 1 minus 10 theta minus mu आप यह प्लस है क्या हमना क्या होगी यह भाला प्लस है अबर और 1 plus mu 10 theta और आजए हमकर भी है तो यह वाली हमारी same velocity होगी जब हम क्या करेंगे neglect कर देंगे friction को उसको इतना उठा देंगे कि सिर्फ और सिर्फ n sin theta ही बराबर हो जाएगा centriptal force के ठीक है यह वाली maximum velocity हम कुत नहीं ले सकते हैं कि वो square ना करे कि friction जो है खतम ना हो अब लिए maximum value तक friction पहुच जाए उसके बाद वो बढ़ने सकता ठीक है तो यह वाली maximum velocity हो जाएगी और यह वाली minimum velocity हो जाएगी तो यही चीज़ आपको दो है banking के अंदर याद रखनी है ठीक है पहला circular turning पढ़ा था circular turning में थे जो हमारी जो centribidal force है सिर्फ फर सिर्फ friction के ऊपर depend था लेकिन जब हम इसको banking देंगे road को ठीक है सड़क को जब हम एक तरफ से किसी angle theta से उठा देंगे तो वहाँ पर friction 0 भी हो जाएगा friction जो है जब velocity maximum होगी उस condition में अलग friction होगा जब velocity minimum होगी अगर आपको वीडियो पसंद आगी होगी अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और शेर कीजिए सभी students के साथ जो भी IIT, JG Physics की त्यारी कर रहे है जब है 11th class में पढ़ रहे है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद